सब्सक्राइब करें हमारे चानल को और प्रेस करें इस घंटी को ताकि आपको मिल सके हमारी विडियो सबसे पहले अनकारी दूँगा तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देगे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके जो भगल मे दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पे कुछ ऐसे सीरियल नंबर वाले नोट देख रहे होंगे जिनके सीरियल में कुछ ना कुछ खास है तो इनमें से जो सबसे पहले नोट है वो मैं आप लोग को बता देता हूं ये जो 786 वाले नोट होते हैं उनको कुछ कलेक्टर बहुत और लास्ट में भी हो सकता है लेकिन जो लास्ट में होता है उनकी कीमत ही ज्यादा मानी जाती है और अगर आपके पास कोई ऐसा नोट है जिनमें डबल 786 यानि कि शुरू में भी 786 और उसके बाद भी 786 है तो आप समझ सकते हैं उसकी कीमत बहुत ही ज्यादा होगी मार्क बना होता है यह नोट भी fancy numbers की category में आते हैं ऐसे नोटों की भी market value काफी ज्यादा है collectors इन नोटों को भी collect करना काफी पसंद करते हैं इन नोटों की कीमत भी आपको अच्छी मिल जाएगी market में और दोस्तों इसके बाद मैं आप लोग को ऐसे fancy numbers वाले नोट दिखाने वाला हू है ऐसे ही इसके नीचे वाले नोट में भी है one double two double two two और यहां पे है double four double four seven four double four zero double four four तो ऐसे नोटों को भी collector काफी पसंद करते हैं और इनको collect करते हैं आप लोग इन नोटों को भी अपने पास जरूर collect करें क्योंकि इन नोटों की भी कीमत काफी अच्छी मिल जाती है लेकि इसे नोटों की कीमत इन नोटों के मुकाबले ज्यादा होती है तो अगर आप लोगों के पास ऐसे नोट है तो आपको माला माल कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों मैं आप लोग को यहां पे दिखा देता हूं यहां पे कुछ मेरे पास 10 रुपे के भी नोट है इनके सीरियल म जैसे कि यहां पे 5,0 और 1 से शुरू है तो यहां पे आप लोग देख सकते हैं यहां पे यह सारे नोट एक ही बंडल के हैं और यहां पे पूरा बंडल है मेरे पास इस बंडल की कीमत भी बहुत ही ज्यादा मिलेगी आपको अगर आप लोग को पास होगा ऐसा बंडल क्यू ऐसे नोटों को आप सिंगल ना बेचें इनको आप पूरे बंडल में बेचें तो इसकी कीमत आप लोग को बहुत ही ज्यादा मिलेगी जैसे कि इस नोट की एक्शुल कीमत यानि कि इसमें 10 नोट है तो यह 2000 रुपे हैं इनकी कीमत आप लोग को 5000 तक मिल जाएगी ऐसे एक लोगों के पास भी ऐसे कोई नोट है तो आप लोग उनको OLX, Quicker या eBay.in पे बेच सकते हैं कि collectors इन नोटों को ऐसी websites पे सर्च करते रहते हैं और अगर उनके मतलब का कोई नोट होता है तो वो उनको अच्छी कीमत के खरीद लेते हैं तो अगर आप लोगों के पास भी ऐसे क अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देगे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में जो बेल का आइकन है उसके भी क्लिक करके हमारे चैनल की सारी नोटिफिकेश को आउन कर लें ताकि आपको हमारे चैनल की वीडियो सबसे पहले मिल जाये करें और इस स्क्रिप्शन बिल्कुली फ्री है तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद